नमस्कार उत्राखन साइंस एजुकेशन रिसर्ट सेंटर में आप सभी का स्वागत है। योसर्क राज्य में प्रध्योग्य की आधारित विज्ञान शिक्षा सुलब करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तक्नीकी युग में शिक्षा पद्धती में सम्मेक बदलाव की आवशक्ता को ध्यान में रखते हुए, शिक्षा के सभी स्तरों तक ICT के समावेश से और विशेशग्यों के माध्यम से विक्सित, इकंटेंट, सुदूर, छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उप क्लब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि इकंटेंट एक मुल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतनकोशल एवं रचनात्मक्ता में वृध्धी करने में सहायक होगा। धन्यवाद। अब आजाते हैं हम एक और यहां पे तरीके के प्रश्ण में जिसमें हमें सिद्ध करना है और फिर से आप देख रहे हैं कि दो ही हमारे पास चरपद हैं और फिर से घात में घन हमें मिल रहा है। तो यह जो प्रश्ण है वो सिद्ध करने का है। अब जब हमें यहां पे द दो पद और घन मिल रहा है तो हमें तो एकी सर्वसमिका पता है और वो सर्वसमिका है कि X प्लस Y का पूर्ण घन हम कैसे निकालें और वो हम इस प्रकार से निकाल लेते हैं है ना यहां तक तो हमें कोई दिक्कत नहीं आ रहे हैं क्योंकि यह हम पढ़ते आ रहे हैं और यही हमें पता है देखिए असल में प्रश्ण भी आपसे बहुत जादा कुछ अलग इच्छे नहीं रख रहा है यह भी आपसे इसी प्रश्ण को इसी सर्वसमिका को थोड़ा सा कह रहा है देखिए कैसे आपको पता है कि यह होता है आप इस दी गई सर्वसमिका जो आपने लिखा है इसमें एक्स क्यूब प्लस वाई क्यूब को विशय बना देंगे तो बाकी सारे ही पद हमारे पास बराबर चिनने के दूसरी तरफ चले गए तो एक्स प्लस वाई का पूर्ण घन तो था ही साथ में आ गया माइनस तीन एक्स वाई और एक्स प्लस वाई का गुणनफल अब आप देखिए एक्स प्लस वाई के पूर्ण घन का क्या मतलब हुआ कि एक्स प्लस वाई को तीन बार खुद से ही गुणा किया गया है और दूसरा पद आया माइनस 3xy, साथ में x plus y, अब इन दोनों पदों में से x plus y उभेनिष्ट दिख रहा है, ये निकाल लीजे, तो क्या बचा, ये बचा x plus y का पूर्ण वर्ग और माइनस 3xy, 3 थे बार multiply हो रहा था, 3 बार यहां गुड़ा हो रहा था, उसमें से एक निकाल लिया, तो वो दो बार बच गया, अब साथ में आ गया x plus y, और यहां पे x plus y का पूर्ण वर्ग आनिकी, x square plus y square plus 2xy minus 3xy, और साथ में हमारे पास आ गया x plus y, और यह आ जाएगा x square plus y square minus xy, तो यही उत्तर हो गया, असान प्रशन था देखिए, जो दी गई हमारे पास, यह सर्व समिका थी, इसको थोड़ा सा घुमा के लिखा, अपने यहां भी सिद्ध हो गया, उत्तर लिख लिजे या कह दीजे कि सिद्ध हो गया, ठीक है, आईए अगला प्रशन देखें, और अगला प्रशन हमको कह रहा है कि गुड़न खंड करें, तो देखिए जो आपने अभी सिद्ध किया था, मैं एक बार फिर से आपको दिखाओं कि मैं क्या कह रही हूं, कि यह जो सिद्ध किया था, यह क्या करेंगे, कि अगर हमारे पास दो पद हैं, और दो पद इस बार मान लेते हैं, कि A और B हैं, और इनके घंड है, उनका योगफल है, और इसका आपको गुड़न खंड करना है, तो हम क्या लिख लेंगे, A प्लस B, और साथ में हमारे पास आ जाएगा, A स्क्वार माइनस A B प प्लस AB और प्लस B स्क्वार आ जाएगा, तो जब प्लस होता है, तो यहां माइनस आता है, जब माइनस होता है, तो यहां प्लस आता है, ठीक है, अब इस बात का सिद्धिकरण, आप एक बार संहेम से वोजी वाली जो सरसिल मिखा हमने दी थी, उसी के माइनस किंने वाली स Almighty सुमिका को प्रयोक करके कर लेजे जो चलिए आई अब प्रश्ण पर आ जाते हैं और प्रश्ण में हमें दिया गया है 27y3 27 हो गया 3 का घन और y का पूर्ण घन और यह हो गया 5z का पूर्ण घन तो a हो गया 3y और b हो गया 5z फिर यहां पर हो गया 3y का पूर्ण वर्ण माइनस 3y और 5z का गुडण फल और साथ में आ गया 5z का पूर्ण वर्ण तो हमाई पस क्या जाएगा 3y प्लस 5z और साथ ही आ गया 9y स्क्वार माइनस 15yz प्लस 25z स्क्वार तो जो दिया गया हमारे पास यहां पर पत था जिसमें दो पतों के घन का योग फल था उसका हमने गुडण खंडण कर लिया